हमें ऐसे सुरब सबसे ज़्यादा अफ्रीका से मिरते हैं वैज्यानिकों और पुरेत्त और विदों में अब तक जिन प्राचीनतम अफ्षीशों को खूचा है उनने कई अफ्रीकी जमीन में पाए गए गए हट्डियों के टुकडे खोपडी के हिस्से आदम उपकरणों के आकारवाले पत्था ये समें एक ही निश्कर्श के उनिशारा करते हैं कि मानुप सवान विशेश्टाओं वाले प्राणी सबसे पहरे अफ्रीका में ही रहते थे हम मानुप सवाज का अध्या, उठ खनन और उससे प्राप्त वस्तों के विश्लेशन के जरीए करते हैं हाल में विध्यान की प्रगती ने हमारे विश्लेशन को मदब दी है कावन डेटिंग और अन्य तक्नीक से हम किसी वस्तों के आयू जान सकते हैं अब पुरानी हट्डी के डिवडों से डियन में हासिल कर इसकी तुरणा अन्य रूब से कर सकते हैं करीब पचास लाग साथ रहें मानुप वच फ्रिक्ष विभाजित हो गया अधि वादर के रूप में मिकसित्यों जैसे हमारे करीबी अनुवर्चिक सब्बंदी जिक प्यांसी जिक्कि अन्य हमारे आरभी पुर्वड़ के रूप में मिकसित्यों एक एहन खुल से पता चलता है कि कवानर इंसानों की तरह मों गये रात में जिवाजित्यों के प्यायों की निशान बताते हैं कि पूर्वड़ मानों पानों का एक सम्भू ज्वाला मुखी की चाया में चला था वो भी दो पैरों पर हम ने ऑस्चरव नित्रकस या दक्षणी बंदर कहते हैं हम नहीं जानते कि ये दो पैरों पे कैसे चलने करें कुछ वैक्यानिकों का मानना है कि उन्होंने सीधा उतना तब सीखा जब चलवाई वदरने लगी और खुदे बैदाना में जंगलों की चटा रही कारूं चाहिए जो चार पैरों की तुरना में दो पैरों पर खड़े होने की कईफाय दे थे इससे विद्धूर तक देख सकते थे और हाथों का इस्तेमार खाने और पंच्चों को पकड़ने की ने कर सकते थे इस परिवरतर में लागों सालाग को और कई प्रजादिया अधिक स्थिर्व कर चले गएगा इस प्रक्षियों ने पुम्री से पखड़ने की क्षामता सती उद्धूर उनके निच्छली आंप पैर बंदर और उप्रियां आगर उप्रियां अने दिमागों के आकार और शायर किसी आधिमार में नहीं पत्थर से अली को मारा होका और उन तुल गया और जिखनी वारों उने ऐसा किया उनकी यादास्त बढ़ती में कुछ सावे बाद उनने पत्थरों को ही तोरना शुरू किया और उने नुखीला अटाकि उनका इस्त्माल भली तोरने के साथ साथ मांस कापने क्लेकर सके हम उन्हें हो मोय मानर कहते ही उन्हें नए उजारों से अधिन जारूरों द्वारत छोड़े गए मांस को कटने में मदद मिली मान्स खाने से उन्हें अधिक प्रोटीन में लगा कुछ विश्य शक्ति का मन्ना है कि इस आरण में उनकी मस्तिश्क के आकार बढ़ता है उनकी दादा पेशक का मही होगी मगर वे परिस्थितियों से अध्मूर उने में वानों से अधिक सक्षम थे और वे अफ्रीकी जंगल वाली लागों से बाहर जाने लगे आज मानों को मांस की दराश्तिय वह जाना पड़ता था जहां अन्य शिकारी थे लब बीस राख सार पहलों हमकी एक नई प्रजा की उखने लड़ी हो मिलेक्टर सीधे खड़े होकर दूम तक चाल सकते थे और इस बगार खत्रों से भी बच सकते थे मद्यपूर्ट और एशिया में पाए गए जिवार्शनों से पता चलता है कि इस कर्क्रिय में वे अफ्रीका से माहर प्याले गए जैसे जैसे वे नहीं जब अपर गए उन्होंने नए नर्सी के उनक्यों आजार बेहतर हुए जिनसे उन्हें आंस काटने में बदद में लि में उनके बात काँ आने होने लगे शिकार तक दुरन पहुचने के लिए उन्होंने दौनना सीखिए श्रेत को पिल्ड़ को कि उन्हें पसी में आने लगे क्योंकि उन्हों अन्य जानगरों के दुरना में ज्यारत गंधिया थी कुछ साक्षियों के अनुसाद शायल वे आ गर्वक साथ लाग सार पहले अफ्रीका में नया सभूर रिकसित हुआ जिसे हम हम हाइडर बर्गेंसिस या हाइडर बर्ग मैं कहते ही उनके शरीर अधिक बड़े और मास पेश्युमाले थे ताकि विविभिन जर्वाईयों में रह सके अवे सिर्व मरे मोल जानवलों नहीं खाते थे बरकी खुद भी शिकार करने लगे मामूलियों आजारों की जगा हाथ की पुल्हारियों में देए विपक्थर की मुखीली नोक और धार-धार चाकु बनाना जान देए और शायल लगरों की भारे देए एवलूशन यानि उद्विगास की प्रक्रिया पहने की धना जारी नहीं हजारों से नहीं सालों के दौरान हमारे पूरवर्च अफ्रीका की बाहर यूरोप और एशिया में खाल रही हो हो हाई वर्गेंसिस से कल नहीं संबंदित प्रजातिया विकसित हुए उनकी इशारे विक्षिश्टाइम एक समान थी लेकिन उनमें से कोई भी आध्यूनिक मानव की तरह नहीं था इन प्रजातियों में हम सबसे ज्यादा हमों नियंडर डॉलर्ण से विस्ट यानि नियंडर डॉल के बारे में जाकते हैं जो हमारे समसे करीबी दिलूप तुच्टेदार में उनके शिरीव छोटे और गठी ने थे और वे ठंट से है सकते थे उनके कंदे जोए हाथ छोट पर नाप काफी बढ़े थी विर आदिम पोशार पहनते थे पर पहरे से बेदर वावजारों का इस्तिमाल करते थे और पंधर काटने से बहिरे वाजार का आगाम पैकर लेते थे विर शायक आदिम भाशा में बाचीत करते थे और सबसे महत्वून बात ये कि उन्होंने इस्तिमाल करना सीख लिया था हमारे पास नियंट्रे टॉल के साले के पुराता के प्रमान से आदा है नियंट्रे टॉल की जवाश्वित हड्यों के फ्रेक्शर और जखनों से हमें पता चलता है कि इनके जुमें मुश्किल भरे थे लेकिन ऐसे भी उधारण है जिन से पता कि यूरूप से इंडोनेशिया तक अलब अलब आता परण को सहते हुए सपनता पूबग रह सकते हुए लग तक साथ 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 पहले अफ्रीका में विकसित एक प्रजाती पाहर पहले लगी यह पहले आधुमी पारते जिने हम होनुसापियंस कहते हैं कुछ साथ साथ रही हमारे पास साक्षें में कुछे संक्रित थे और विचारों का आधान प्रणान करते थे जैसे गहने बनाने और इने पहनने के तरीकों के बारे उन्होंने पोशाथ के लिए जानवर की खालका इस्तमाल किया होगा फिर नियंडर तॉल रुप्ट होने लिए शायरेस के लिए क्योंकि उनके मांग स्पेश्य वाले शरीरों को जरूरत पड़ती थी अधिक भोजन की आधुरिक मनुष्य लंबे लेकिन कम बज़न के थे उनके बच्चे देर से व्यास्त होते थे इससे उन्हें गजित होने और सीखने के लिए ज्यादा समय दिद्दा था उन्हें चिंदुत में शमता आ गए थी वे नियंडर डॉप की दुड़ना में बेदर तरीकी से शिकार और फोजन निकठा कर सकते थे उन्हें एंडर यूप के उजार भेदर धालिक, छेर वाली सुई, आपूर और गहने बनाए वे ठंडे मौसम में अनपूर कपड़े पहने लगे और पहरी बार जूते के इस्तमाल भी किया उन्हें प्रजिनम के प्रषेम में महिराओं की मूंतियों के लकाशी की, गुफाओं में चितर बनाएं और हाथे के दाथों ये चिडियों की हड़्यों से बाज की बनाएं उन्होंने आपका अधिक्तम प्रियोग और नियंत्रण करना सीखा आदिन जुनों के पुरा दात्रे खोजों से में फ़ता चबता है कि वे पारिबालिक समुव में रहते थे आप पर समुवजूद रहते थे उन्हें उससे कर्ण और रोश्ट में रिती थे और चबनी जावरों से पचा भी खुता था उन्होंने ऐसे स्थितियां बनाएं ताकि वे उसमें दुनिया के बारे में जादा जान सके जीवन के बाद क्या होता है ये होमोज सैपियंस के लिए एक पड़ा सवाल था एक लाख साल पहली मद्यपूर्ट में हो सकता है अन्यक चित्रों में मुर्दों को जदा आ जाता होगा जिसकारण कुरांदत्रों विदों के पास इसके कोई सबूत नहीं है तकरीबन चारीस हजार साथ पहले होमो सैपियंस ने इस प्रक्णिया में कुछ रस्मों को शामिल किया मसलिन शव्मों सजाना और कप्र में प्रदिकात मवस्पूं को रखना लगवत दस हजार साथ पहले मानम ध्यास में एक नया ध्याय खुदा कृशिक और पालतू जानवरों के साथ प्रसा हुआ माहनव समुदाय इस समय से हमें पिट्टी के पर्तनों के सुभूत में हैं जो खाना पकाने और उसे रखने के इस्तेवान होते थे पिरकुल वैसे ही हमें सुभूर मेरे बुणी हुई टोकरियों थे पॉजार और हजिरार बनाने के लिए धाध कारें दिवरा चले था मानर अपने अस्तित्वों के सवालों का जवाब ठूने के लिए चित्रों, तीन, संधीत और लेकिन श्रब्दों के प्राचीन होगों का इस्तवार करता था शिकादे गावा में पसने लगे और वे गाव मानम संस्कति के पुर्दगम स्थार बन गए लागों सालों तक हमारे पूरोजों के अवादी दस लाग से भी काम थी होमो सेपियंस के आने से इस सब बदर रहा हम दुनिया के हम कोने में भ्याले गए जैसे जैसे मानमा वादी बढ़ती और ठैथिक है स्थानी सभी प्रिकसे दूर और जैहे प्रिवितिता पड़े वादाबर में आने वाले रगातार अगलावों के मुताबि हम अपने हाथ उठाते हैं इससे और अधिक बदर आए यह भक्रिया जाएंगे मानिक जादी में रंतर बदार के रापर पड़े हैं